StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों हमारे Legal System में बहुत सारे लूप होल्स हैं, बहुत सारी गड़बड़ियां हैं, प्रॉब्लम्स हैं, जिसकी वजह से जो आम नागरिक है, जो पब्लिक है, उसको सही सहायता नहीं मिल पाती। एक बार अगर आप Legal System में उलझ गए तो बहुत भारी नुकसान हो सकता है। हम कहते हैं ना, यूजुअली एग्जाम्पल देते हैं कि, आ, कि कोई बीमार हो गया परिवार में तो बहुत सारा खर्चा आ जाता है। वैसे अगर कोई भी व्यक्ति Legal System में फंस गया, अगर उसको कचहरी के चक्कर काटने पड़ गए, तो let me tell you it's going to be very difficult. और स्पेशली जिन लोगों को इसके बारे में पता भी नहीं है, ना उनका कोई दोस्त है अदालत के अंदर, ना तो कोई वकील है, तो इसकी वजह से बहुत प्रॉब्लम होती है। लेकिन कहीं ना कहीं उनको सुधारने के लिए कुछ कुछ कोशिशें की जा रही हैं। उनमें से एक जो बड़ा प्रयास है वो Parliament ने किया और वो ये है कि Advocates Amendment Bill लाया गया है ताकि जो दलाल होते हैं बीच में उनको यहां से पूरी तरह हटाया जा सके। ये आप देख सकते हो, Lok Sabha passes Advocates Amendment Bill to weed out touts from court complexes. Touts का मतलब होता है वही जो दलाल की हम बात कर रहे हैं, मिडिल मैन जो होता है। तो इसको हम डिटेल से जानेंगे कि एग्जैक्टली हुआ क्या है, पहले के कौन से कानून थे, क्या बदलाव किया जा रहा है, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं और मान लीजिए 2024 का प्रीलिम्स लिख रहे हैं, तो हमारा एसआईपी प्लस वाला बैच इलेवेंथ ऑफ से आपका स्टार्ट हो रहा है, इलेवेंथ ऑफ दिसंबर से, वो आप अवेल कर सकते हैं। या फिर अगर आप पूरी तैयारी करना चाहते हैं यूपीएससी की, जो हमारा फाउंडेशन बैच है P two I prelims to interview, वो आप ले सकते हैं। Just use this code ANKITLIVE to get maximum discount. और अगर आप आईबी का बैच लेना चाहते हैं तो वो भी आपको मिल जाएगा। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए मैं आपको बता दूं कि Parliament का इस समय विंटर सेशन चल रहा है। तो अभी क्या हुआ था, पहले दिन ही advocate amendment bill Lok Sabha ने पास कर दिया। अब आप कहेंगे कि बिल अगर कोई भी एक्ट बनना है, कानून बनना है, तो उसको तो राज्यसभा से भी पास होना चाहिए। तो मैं आपको बता दूं, जो पिछला वाला सेशन था ना, मानसून सेशन, उसमें ऑलरेडी राज्यसभा ने ये वाला जो अमेंडमेंट बिल है, Advocates Amendment Bill, उसको ऑलरेडी पास कर दिया था। और यहां पर अब फाइनली लोकसभा ने भी कर दिया है और प्रेसिडेंट के हस्ताक्षर के बाद ये आपका कानून बन जाएगा। मतलब एक तरह से ये कानून बन चुका है, आप कह सकते हैं। इसका जो मेन एम है वो यही है कि जो टाउट्स होते हैं, मतलब कि जो दलाल होते हैं, कहने का मतलब है सिंपल सा अर्थ है, मान लीजिए यहां पर एडवोकेट्स हैं, वकील हैं, ठीक है, और यहां पर पब्लिक है, जनता है। अब ऑब्वियस सी बात है, अगर आपका कोई केस फंस गया, किसी से लड़ाई हो गई, कोई मामला दर्ज कराना है, कुछ भी है, तो लोगों को वकील के पास जाना पड़ता है। अब क्या होता है कि कई बार पब्लिक को बहुत हिचकिचाहट होती है, हम वकील के पास जाएंगे वो हमसे ज़्यादा पैसे ले लेगा, Legal System कैसे फॉलो होगा, कहीं वो हम उल्लू तो नहीं बने, मतलब बहुत सारे प्रॉब्लम्स होती हैं, राइट। और इसी की वजह से यहाँ पर जो जो आप कह सकते हैं कि इमरजेंस होता है दलालों का, जो टाउट्स होते हैं, जो दलाल होते हैं मिडिल मैन की तरह, तो लोग क्या करते हैं, अक्सर उनके पास चले जाते हैं और उनसे हेल्प लेने की कोशिश करते हैं। और जो दलाल हैं, टाउट्स हैं, वो वकीलों को जानते हैं, तो अल्टीमेटली ये मिडिल मैन का एक तरह से काम करते हैं।
ताकि यहाँ पर पब्लिक को एक तरह से हेल्प किया जाए। देखो, कहने के लिए हेल्प, लेकिन क्या होने लगा है कि जो टाउट्स हैं वो इसका फायदा उठाने लग गए हैं। यहाँ पर उनको पता है कि जो लोग उनके पास आ रहे हैं उनको इसके बारे में कुछ भी नहीं पता। इसकी वजह से यहाँ पर मान लो अगर वकील जो है, अगर मान लो जो एडवोकेट है वो केस की सुनवाई के लिए दस हजार रुपये ले रहा है, तो हो सकता है जो मिडिल मैन है, जो टाउट है, वो उस पर्सन को कह दे कि यहाँ पर आपका एक लाख रुपए लगेगा, पचास हजार लगेगा, अगर आप नहीं करोगे तो आपको जेल जाना पड़ सकता है। मतलब बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं और इसीलिए जो इमरजेंस है वो आपका टाउट्स का हुआ है। तो यहाँ पर ये जो बिल लाया गया इसका मेन मकसद यही है कि जो दलाल हैं उनको पूरी तरह से Legal System से हटाया जाए। और ये बिल क्या करेगा, 1879 का जो लीगल प्रैक्टिशनर्स एक्ट है उसको पूरी तरह हटा देगा, मतलब उसको समाप्त कर दिया जाएगा। और साथ ही साथ 1961 का एडवोकेट्स एक्ट है उसके अंदर बदलाव किए जाएंगे। ठीक है, तो अब मैं आपको इसके बारे में और बताऊंगा, लेकिन यहां पर आप देख सकते हो जो हमारे minister for law and justice हैं अर्जुन राम मेघवाल, उन्होंने यहां पर बताया कि हमारे लीगल प्रैक्टिशनर्स एक्ट जो कि कॉलोनियल एरा का एक्ट है नाइनटीन सेवेंटी, सॉरी 1879 का मैंने आपको बताया ना, उसका कोई मकसद नहीं है, कोई यूटिलिटी नहीं है, तो उसको हटाना। साथ ही साथ 1486 इस तरह के जो कानून है 2014 से लेकर अभी तक सरकार ने उसको पूरी तरह खत्म किया है। तो हमारा मकसद यही है कि इस तरह के जो फालतू के कानून लंबे समय से चलते आ रहे हैं, जो कि प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, कंफ्यूजन करते हैं, उसको हटाया जाए। यहां पर जो कांग्रेस एमपी हैं कार्ति चिदम्बरम, उन्होंने इस बिल का स्वागत किया, कहा कि एक तरह से हमारे सोसाइटी के अंदर एजुकेशन थोड़ा सा नहीं होने की वजह से कई सारे लोग Legal System के अंदर जो फंसते हैं और कहीं ना कहीं यहां पर जो हमारा Legal System है वो भी इतना कॉम्प्लेक्स है जिसकी वजह से लोगों को एक्सप्लॉइट किया जाता है, और ये बात बिल्कुल सही है। तो देखिए, मैं आपको इस वीडियो में इसके बारे में तो और आगे बताऊंगा, लेकिन साथ ही साथ ये भी कहीं ना कहीं एक प्रयास करना चाहिए सरकार को कि Legal System को थोड़ा सा आसान बनाने की कोशिश करनी चाहिए। ऑल्दो कोशिश हो रही है, मैं ये नहीं कहूंगा, इनफैक्ट आप देखोगे सुप्रीम कोर्ट ने कई बार इसको लेकर संज्ञान लेते हुए कई सारे काम किए हैं ताकि चीज़ों को आसान बनाया जाए, जैसे लोक अदालत वगैरह हो गया, कई सारी चीज़ें लाई जाती हैं ताकि लोगों को आसानी हो अपना केस खत्म करने के लिए। खैर, यहां पर जो मैं आपको बता रहा था ना, 1879 वाला जो लीगल प्रैक्टिशनर्स एक्ट है ये खत्म कर दिया जाएगा, रिपील कर दिया जाएगा। तो इसके बारे में हम देख लेते हैं ये था क्या। देखो, ये 1880 में इन फोर्स में आया था और इसका मकसद यही था कि जितने भी यहां पर law relating to legal practitioners है ना, लीगल प्रैक्टिशनर्स का मतलब क्या होता है, जो प्रैक्टिस करते हैं, जैसे वकील हो गए, ठीक है, वो आ, आ, जो अदालत वगैरह में जितनी भी कार्रवाई वगैरह होती है उसमें मदद करते हैं आपकी, तो जितने भी लीगल प्रैक्टिशनर्स होते हैं उनसे रिलेटेड जो कानून है उनको कंसोलिडेट किया जाए एक जगह। इसीलिए अंग्रेजों के समय 1880 में ये फाइनली जो एक्ट है लीगल प्रैक्टिशनर्स एक्ट, इसको एनफोर्स कर दिया गया था। और सबसे पहले इसको वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश, पंजाब, बिहार, मध्य प्रदेश, आसाम, उड़ीसा और दिल्ली में लाया गया था। और साथ ही साथ बाकी के राज्य सरकारों को बोल दिया गया था अगर आप चाहते हो अपने राज्य में लाना तो आप यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी करके इसको अपने राज्य में भी लागू कर सकते हैं। लेकिन यहां पर आप देख सकते हो इसके अंदर 1879 वाला जो एक्ट है इसके अंदर सेक्शन 2 है, उसमें डिफाइन किया गया है कि लीगल प्रैक्टिशनर्स कौन होता है, और उसमें बोला गया है कि कोई भी एडवोकेट, वकील या फिर हाई कोर्ट का कोई अटर्नी, उन सभी को लीगल प्रैक्टिशनर बोला जाएगा। और साथ ही साथ इसके अंदर जो नया डेफिनेशन है टाउट का, वो भी इंक्लूड किया गया था। ये मैं 1879 की बात कर रहा हूं एक्ट की, जिसको खत्म किया जा रहा है इस, इस नए वाले बिल के तहत। तो उसके अंदर टाउट का भी डेफिनेशन दिया गया था। देखो उस समय भी कहीं ना कहीं अंग्रेजों को पता था कि जो मिडिल मैन है वो सिस्टम के अंदर हैं, तो उन्होंने जस्ट एक डेफिनेशन दे दिया था कि ये मिडिल मैन होता है, ये, ये दलाल होता है, ये टाउट होता है। लेकिन उसको लेकर यहां पर कोई बड़ी कार्रवाई नहीं की गई कि कैसे उसको हटाया जाए। और यहां पर साथ ही साथ ये भी बोला कि जो दलाल हैं वो क्या करते हैं कि लगातार जो सिविल कोर्ट हो गया, क्रिमिनल कोर्ट हो गया, रेवेन्यू ऑफिसेज, रेलवे स्टेशन, अलग-अलग जगह जाते रहते हैं ताकि वो अपना काम निकलवा सकें। अब आप समझिए कि आप Legal System का पार्ट नहीं हो, आप, आप क्या हो, आप कुछ भी नहीं, आप Legal System का पार्ट नहीं है, लेकिन जानबूझकर अपना इन्फ्लुएंस जो है वो Legal System के अंदर डालना चाहते हैं। आप सिंपली कोर्ट विजिट करते रहते हो डेली बेसिस पर। तो ये जो दलाल वाला सिस्टम है ना, वो सरकार पूरी तरह से खत्म कर रही है। और क्या होता है कि आज़ादी के बाद सरकार एक नया कानून लेकर आती है, एडवोकेट्स एक्ट 1961, और वही चीज उसी लिए लाती है ताकि लीगल प्रैक्टिशनर से रिलेटेड लॉज को लाया जाए। लेकिन क्या होता है कि सरकार 1879 वाला जो एक्ट था उसको खत्म करने की कोशिश करती है, लेकिन पूरी तरह खत्म नहीं कर पाती है। और इसीलिए क्या हुआ है, आज के डेट में 1879 वाला एक्ट भी चलता आ रहा है और जो 1961 वाला जो एक्ट है, एडवोकेट एक्ट, जो सरकार लेकर आई थी उस समय आजादी के बाद, वो भी अभी तक चलता आ रहा है। तो क्वेश्चन ये है कि अब ये एडवोकेट एक्ट 1961 वाला है क्या और ये कैसे वजूद में आया। देखो क्या हुआ था, आजादी के बाद फिर से यहां मा-, मांग उठी कि जो, जो जितने भी लीगल प्रैक्टिशनर से रिलेटेड लॉज हैं उसको एक साथ लाया जाए, और इसी को देखते हुए और साथ ही साथ बार काउंसिल को कॉन्स्टिट्यूट करना, ऑल इंडिया बार काउंसिल को कॉन्स्टिट्यूट करना, वो सारी चीजें एक एक्ट के तहत लाई जाएं, इसीलिए 1961 वाला एक्ट लाया गया। और उसके पहले अगर आप देखोगे तो तीन पहले के एक्ट से उसके थ्रू गवर्न किया जाता था, जैसे प्रैक्टिशनर्स एक्ट 1879, ये तो हो ही गया, मैंने आपको बताया, फिर 1920 का बॉम्बे प्लीडर्स एक्ट, फिर 1926 का इंडियन बार काउंसिल एक्ट। तो ये सारे चीजों को हटाकर एक सिंगल कानून लाने की कोशिश की गई 1961 वाला। लेकिन जैसा मैंने आपको बताया ना, ये लाया तो गया 1961 वाला एक्ट, लेकिन 1879 वाला एक्ट पूरी तरह से खत्म नहीं किया गया था। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं, आजादी के बाद यहां पर जो हमारा लॉ कमीशन है उनको भी जिम्मेदारी दी गई कि आप एक रिपोर्ट बनाइए कि जो ऑब्सोलीट लॉज हैं, पुराने लॉज हैं, उसको हम कैसे खत्म कर सकते हैं। और उन्होंने भी यहां पर बोला था कि यहां पर जो 1879 वाला एक्ट है उसको हटा देना चाहिए, लेकिन अभी तक वो हटाया नहीं गया था। तो अब फाइनली आते हैं कि ये जो नया बिल है वो क्या कर रहा है। देखो नया बिल बेसिकली क्या कर रहा है, 1961 वाला जो एडवोकेट्स एक्ट है उसके अंदर बदलाव कर रहा है। क्या बदलाव कर रहा है, यहां पर एक नया सेक्शन जोड़ा है, सेक्शन 45A, ठीक है, एक नया सेक्शन जोड़ा जा रहा है 45A, जिसके तहत ये बोला गया है कि यहाँ पर जो भी इलीगल तरीके से प्रैक्टिस करता है कोर्ट के अंदर, मान लो आप एडवोकेट नहीं हो, आपका कोई काम नहीं है कोर्ट के अंदर, कचहरी के अंदर, फिर भी आप जाकर वहां पर प्रैक्टिस करने की कोशिश करते हो, गलत काम करते हो, तो यहां पर आपको छह महीने तक की सजा सुनाई जा सकती है कोर्ट के द्वारा। फिर इसके साथ साथ यहां पर यह भी बोला गया है इस बिल के तहत कि हर एक हाई कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट जज के पास पावर होगी कि वो एक लिस्ट बना सके। मतलब मान लो कोई डिस्ट्रिक्ट जज है, वो उसको लग रहा है कि वहां पर बहुत सारे टाउट्स हैं, मिडिल मैन हैं, दलाल हैं जो कि एक्सप्लॉइट करते हैं आम लोगों को, तो उसकी वजह से क्या करेगी जो कोर्ट है वो एक लिस्ट बना लेगी और उन लोगों का जो दल, दलाल हैं उन सभी का नाम यहाँ पर लिख देगी, ताकि लोग पब्लिकली उसको देख सकें और उन लोगों से कांटेक्ट ना करें, उनसे बच कर रहे हैं, ठीक है। और अगर फिर भी ये दलाल नहीं मानते हैं तो उनको यहाँ पर सजा भी सुनाई जा सकती है। लेकिन देखिए इसमें यहाँ पर थोड़ा सा एक और चीज ये भी बोला गया है कि कहीं गलती से किसी का नाम दलाल के लिस्ट में ना आ जाए, मतलब उसको मौका मिलना चाहिए। अगर कोई लिस्ट बनाया भी जा रहा है ना कि ये दलाल हैं, इतने सारे दस दलाल हैं, ठीक है, उस कोर्ट में, तो यहां पर उनको मौका भी मिलना चाहिए अपना दलील पेश करने का कि हाँ देखिए हम मैं एक्चुअली दलाल नहीं हूं, मेरे पास ये ये डिग्री है और मैं यहाँ पर प्रैक्टिस कर रहा हूं। तो वो सारी चीज़ों का भी प्रोविजन कहीं ना कहीं रखा गया है। फिर इसके साथ साथ मान लो अगर कोई लिस्ट बना दिया गया और उस लिस्ट में किसी जज को लगता है कि नहीं उसका नाम दलालों के लिस्ट में नहीं होना चाहिए, तो यहाँ पर जो जज है, कोर्ट है, वो उसको अवॉइड भी कर, उसको यहाँ पर एग्जेम्प्ट भी कर सकता है, ठीक है। ये भी यहाँ पर प्रोविजन डाला गया है। खैर सिग्निफिकेंस ये है अल्टीमेटली आपको ये समझना है कि इसके तहत किया क्या जा रहा है। किया यही जा रहा है कि जितने भी दलालों का सिस्टम है कोर्ट कचहरी से पूरी तरह से इसको खत्म करने की कोशिश की जा रही है। खुद लॉ मिनिस्टर जो अर्जुन राम मेघवाल है उन्होंने असर्ट किया कि there is no place for such person in the court, और ये बोला गया है। और साथ ही साथ यहाँ पर जो एक और मेन मकसद मैंने आपको बताया कि जो पुराने लॉज हैं उसको सरकार पूरी तरह से खत्म कर रही है। तो आई होप कि आपको इस वीडियो से समझ में आ गया होगा चल क्या रहा है। लेकिन जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो 1935 का जो ब्रिटिशर्स के द्वारा एक्ट लाया गया था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, उसमें यहां पर कौन कौन से रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस किए गए थे, इन चारों में से आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया यूपीएससी की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।